स्थानीय थाना प्रांगण बेटमा में आगामी त्योहार होली और शबे बारात मनाने के लिए शान्ति समिति की बैठक देपालपुर SDM रवि कुमार सिंह, SDOP नीलम कनोज, थाना प्रभारी मीना कर्णावत की मौजूदगी में हुई। शुक्रवार शाम को बेटमा थाना परिसर में हुई इस बैठक में होली और शबे बारात पर्व को सौहार्दपूर्वक मनाने का निर्णय लिया गया। बैठक को संबोधित करते हुए देपालपुर SDM रवि कुमार सिंह ने कहा कि त्योहारों को प्रेम और मिलत के साथ मनाना श्रेयस्कर होता है, इससे समाज में सद्भावना और शांति कायम रहती है। कहा, अगर कोई भी अवांछनीय तत्व अराजकता फैलाने का प्रयास करेगा तो उसके विरुद्ध पुलिस कड़ी कार्यवाही करेगी। उन्होंने साफ सफाई की व्यवस्था के बाबत धर्म गुरुओं से जानकारी प्राप्त की है। हम सभी लोग रंगों के त्योहार होली को बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से मनाएं। उन्होंने कहा कि होली केवल रंग गुलाल की खेल है। बैठक में नगर के संभ्रांत लोगों से राय ली गई तथा मामले का निस्तारण करने का भी आश्वासन दिया गया। इस अवसर पर कांग्रेस, भाजपा सहित नगर के गणमान्य नागरिक उपस्थित रहे। बेटमा इंदौर से राजेंद्र सूर्यवंशी की रिपोर्ट।
होली का त्योहार और शबे बारात दोनों लगभग साथ साथ में ही है। होली का दहन जिस दिन होगा उसी सुबह शबे बारात का कार्यक्रम भी है। लेकिन यहाँ शांति समिति की मीटिंग में सभी मुस्लिम समुदाय के सभी वरिष्ठ लोग, यहाँ के शहर काजी और सदर और हमारे नगर के भी सभी वरिष्ठ लोग यहाँ आए। सभी लोगों ने एक ही निर्णय लिया गया है कि सब कार्यक्रम शांति से और आराम से निकालेंगे, क्योंकि धुलंडी का त्यौहार कोई हुड़दंग वाला त्यौहार नहीं है। होली का त्यौहार बस सुबह होली का दहन होगी और उसके बाद में जो भी लोगों को होली खेलना है वो होली खेलेंगे। और शबे बारात के अंदर जो लोग हैं उन लोगों का स्पष्ट कहना है कि हमारा भैया ये गम का त्यौहार है, श्राद्ध का त्यौहार है। इस त्यौहार के दिन हम सुबह जो भी है हमारे पूर्वज हैं उनका धूप ध्यान करेंगे। इसमें कोई भी चीज़ें कहीं भी एक समूह के रूप में कहीं भी कोई नहीं निकलेगी, यह है। और सभी लोगों को होली की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं और सभी को बधाई।
बेटमा की गैर जिले।
गेर को लेकर तैयारी चल रही है। गेर लगभग मेरे हिसाब से रंग पंचमी की गेर है और रंग पंचमी के दिन गेर निकलेगी और शांति से निकलेगी। हर साल शांति से निकलती है, इस बार शांति से निकलेगी।
आज हमने यहाँ बेटमा पुलिस थाने में शांति समिति की बैठक रखी थी। आगामी जो त्यौहार हो रहे हैं, होली है, रंगपंचमी है और 7 तारीख को शब बारात एक मुस्लिम समाज का भी पारंपरिक त्यौहार है, इसको लेकर शांति समिति की बैठक आयोजित की गई थी। तो यहाँ बेटमा नगर में लगभग 20 से 22 जगह बताया छोटी होली जलती है, कहीं पर ही बड़ी होली नहीं है और बच्चे ही हर जगह जलाते हैं। तो हमने उसके लिए उचित व्यवस्था के निर्देश दे दिए हैं, मिट्टी डल जाए सभी जगह, कहीं पर स्ट्रीट लाइट है या कुछ ऐसा वायर आ रहा है बिजली का, उसको हम दुरुस्त कर लें। साथ ही जो रंगपंचमी के दिन यहाँ एक गेर भी निकलती है जो लोकली लोग निकालते हैं आपसी सहयोग से। अच्छा प्रतीक है ये कि लोग हिल मिल के सब लोग करते हैं आयोजन। इसमें प्रशासन का पूरा सहयोग है और गेर का रूट भी तय किया गया है। शांतिपूर्ण तरीके से गेर निकलेगी, प्रशासन पूरी तरीके से तैयार है इसके लिए।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।